दोस्तो में आम सुई है और आप देख रहे हैं बॉलिवूड फ्रेजी साथ से मैं बात करने वाला हूँ धाकड फिलर टू के रिजू के बारे में और ये जबर्दस पोस्टर आपको नदर आ रहे है धाकड का और वाकरी में फिर्म धाकड होने वाली है जब से फिल्म एनाउ परिलर टाइप बहुत हो चुका है याननिकि हीरोई को हमेशाओ हро के साइड में इस doctoral घुमाने का ही काम होता है यानिकि हीरोईज लोग सिफ प्लिर्स यानिकि जो जगा खाली होती है ना इस क्रिप्ट में थोड़ी थोड़ी एंटेटेन्मेंट के लिए उसके लिए हिरो इंस को यूज़ किया जाता था लेकिन इस फिल्म में जो एक्षिन है यह फूल ओन एक्षिन है अगनी का रोल निभारी कंगना अर्जुन रामपाल का रुक कमाल का है देपादता की परफॉर्मेंस मुझे पूरी यकीन है कमाल की है और जिस तरह का मैंने एक्षिन देखा कई लोग हमेशा यह कहते है कि हॉलिवुड फिल्मों से हमारी फिल्म में कमपीट नहीं करती ना एक्षिन लेवल पे ना किसी तरह से लेकिन इस फिल्म को अगर आप देखोगे ना आपको हॉलिवुड और बॉलिवुड में फर्क नदर नहीं आएगा आपको लगेगा कि यह इंटेनेशनल स्टेंडर वाली कोई फिल्म है भाकर यह बात मैं आपको कह दो चाहता हूं और कल में सेकेंड देखकर यह यकीन हो चलाया मुझे कि बॉलिवुड में कंगना रनाओद एक नया नया क्या बुलते हैं नया जमाना लाने वाली है जहां पर जो फीमेल ओरिंटेट फिल्में है वो और भी ज़्यादा बनेगी अस्पेशली हाइभी दूटी एक्षी जो है वो बनेगा पूरा जैड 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 एक्षी बाल हो फून हो आक्टें हो मतलब कमार का है यह यह सही बात है यह जो इंट अगनी फाडने वाली है और कल जब सल्मान खान ने भाकड का ट्रेलर 2 रिलीस किया तो एक और चीज साफ हो चुका कि कंगना कभी भी सल्मान के हमकी उन्होंने बुरा ही नहीं की बाकी सब की शायद की है लेकि सल्मान खान की नहीं किया और सल्मान यह बता दिया कि Kangana, we are there with you, you are going for the right thing and that's the great thing. So Thakar trailer is bang on, ऐसा action, खरारा जबर्दक्टक्शन मैंने अभी तक हिंदी फिल्मों में नहीं देखा है, चाहे वो हीरो की फिल्म में हो, चाहे हिरो इन की फिल्म में है, जादर जादर यही कहूंगा, Kids watch, kids watch a war movie, legends will watch भाकर movie, चले फिल्म कितना ही, मेरी रेटिंग्स टेयर ढुको है, साड़े शास्तार रुपाया.